तो हे फ्रेंड्स यार, सोनिया कैरेक्टर साथ में दिमित्री कैरेक्टर और हमारा ओरिन कैरेक्टर में abilitychange होने वाला है। और इसी वाले अपडेट में देखो गरेना एक न्यू मिनी अपडेट यहाँ पे देने वाला है जल्दी ही। मेरे ख्याल से दिसंबर के मंथ में जल्दी ही आपको एक मिनी अपडेट मिलेगा जहाँ पे कैरेक्टर की एबिलिटी अभी के अभी इस वाले अपडेट में चेंज होने वाली है। देखो ज़्यादातर लोगों को दिक्कत होगी कैरेक्टर से, तो यहाँ पे कैरेक्टर की फाइनली abilitychange होने वाली है। तो हम आज के इस वाले वीडियो में आपको बताएंगे क्या क्या abilitychange होगी, कितना यहाँ पे डिफरेंस होने वाला है। चलिए यार पहले हम बात कर लेते हैं दिमित्री कैरेक्टर के बारे में। तो देखो यहाँ पे एक सर्कल बनता है, आपको पता ही होगा कितने मीटर का, 3.5 मीटर का जो सर्कल बनता है ग्रीन ग्रीन कलर का, जहाँ पे हम रिवाइव हो जाते हैं दिमित्री की मदद से। और वो सर्कल कितने टाइम तक रहता है पता है, 12 सेकंड तक वो वर्क करता है। देखो बाकी का सेम टू सेम रहेगा, लेकिन 12 सेकंड की जगह पे 6 सेकंड यहाँ पे रिड्यूस करेंगी गरेना, मतलब कि 6 सेकंड ही अभी वर्क करेगा आफ्टर अपडेट। ओके, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, मतलब कि 12 सेकंड से लेके 6 सेकंड तक कर दिया जाएगा। तो एबिलिटी पहले, और आपको पता होगा बंदे दो दो बार यार रिवाइव हो जाते थे। ओके, तो अभी ऐसा नहीं होगा, दो बार रिवाइव हो सकते हैं, पॉसिबल है, लेकिन अभी 6 सेकंड ही यहाँ पे एबिलिटी वर्क कर पाएंगी। तो भाई आपको ये अपडेट कैसा लगा जरूर से बता देना। वीडियो अच्छी लग रही है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार सपोर्ट कर देना। चलिए यार सेकंड कैरेक्टर यानी कि दूसरे कैरेक्टर हमारे सोनिया कैरेक्टर की ओर बढ़ते हैं, जो कि पैसिव एबिलिटी वाला है। देखो यहाँ पे 0.5 सेकंड है, जहाँ वहाँ वहाँ पे क्या हो जाएगा 0.4 सेकंड गरेना कर देगी। तो कोई बंदा हमको मारता है डायरेक्ट एक इफेक्ट नहीं आता वाइट कलर का, आगे बताऊंगा मैं, जहाँ पे आपको कोई आधे सेकंड के लिए कोई मार नहीं पाता था वो टाइम पीरियड में आपको बताऊंगा। और देखो यहाँ पे डायरेक्टली हमको शील्ड एचपी 100 मिलती थी और हम बच जाते थे, 3 सेकंड के दौरान सामने वाले बंदे को मार देते थे तो हमको वो कन्वर्ट होके 100 एचपी मिलती थी। देखो आफ्टर अपडेट यहाँ पे दो चेंज होंगे, 50 एचपी मिलेगी और जो आधा सेकंड है ना यहाँ पे जहाँ पे हम इमॉर्टल हो जाते, कोई मार नहीं पाता था, देखो यहाँ पे एक रोशनी आएगी ना तो आधा सेकंड से यहाँ पे करके 0.4 सेकंड, ओके यार जो रोशनी आई ना उस टाइम का पीरियड है, तो बस यार एक को 0.4 सेकंड कर देगी। और जो हमको पहले 100 एचपी मिलती थी शील्ड एचपी पॉइंट, और उसी को यहाँ पे माइनस करके गरेना 50 शील्ड एचपी कर देगी। ओके, यानी कि आपको किसी बंदे को मारने के बाद भी 50 एचपी ही मिलेगी। तो ये था सोनिया कैरेक्टर की एबिलिटी का चेंज। चलिए भाई अभी ओरिन कैरेक्टर, तो देखो यहाँ पे हमको क्या होता है, 150 क्रिम्सन एनर्जी, बेसिकली हमारी ईपी ही हम इसको बोलेंगे। तो देखो 150 हम यहाँ पे एनर्जी का यूज़ करते थे तो हम स्किल को एक बार यूज़ कर पाते हैं, और हमारे पास टोटल कितनी एनर्जी होती है, 300 होती है, और वहाँ पे दो बार हम कैरेक्टर की स्किल का यूज़ कर पाते हैं।
यानी कि देखो अभी इसमें गरेना क्या करेगी, 200 क्रिम्सन एनर्जी हमारी इकट्ठी हो जाएगी तभी जाके हम कैरेक्टर की स्किल ऑन कर पाएंगे, यूज़ कर पाएंगे। तो पहले डेढ़ सौ यहाँ पे हमारी क्रिम्सन एनर्जी थी, बेसिकली ईपी ही है वो एक्चुअली में। तो अभी 200 यहाँ पे हमारे इकट्ठी होने के बाद आप यूज़ कर पाएंगे। देखो ये रेड वाली हमारी जो क्रिम्सन एनर्जी है, डेढ़ सौ होने के बाद यूज़ कर पाते हैं, तो अभी 200 होगी ना तभी हम यूज़ कर पाएंगे। तो ये काफ़ी बड़ा बदलाव है आफ्टर यहाँ पे मिनी अपडेट, जो कि आपको एक वीक के दौरान देखने के लिए मिल ही जाएगा। तो तीन कैरेक्टर के यहाँ पे चेंजेस हुए हैं, जो कि एक ओरिन कैरेक्टर डेढ़ सौ क्रिम्सन एनर्जी की जगह पे 200 एनर्जी जब इकट्ठी हो जाएगी तब यहाँ पे आप यूज़ कर पाएंगे। और यार दूसरा कैरेक्टर सोनिया कैरेक्टर, जो कि यार 0.5 सेकेंड था, वहाँ पे 0.4 सेकेंड हो गया। वो पहले आपको कोई बंदा मारता है तो 100 एक शील्ड एचपी पॉइंट मिलते हैं, अगर आप बच जाते हो बंदे को मार के तो वो कन्वर्ट होके एचपी में आपको मिल जाती है। तो वहाँ पे भी उसको रिड्यूस करके 50 शील्ड एचपी कर दिए। ओके, काफ़ी बड़ा बदलाव है। साथ में यहाँ पे दिमित्री में भी 6 सेकेंड ही यहाँ पे एबिलिटी वर्क कर पाएगी। तो मुझे दिमित्री का काफ़ी सही लगा, क्योंकि भाई दिमित्री का यूज़ करके लोग मतलब कि बंदे दो दो बार रिवाइव हो जाते हैं। एक बार तो नॉक कर दिया और वापस यार वो मतलब कि उसी एबिलिटी का यूज़ करके रिवाइव हो जाते हैं ग्लू वॉल को पैक करके। तो बस यार थोड़ा वेट कर लीजिए, 1 दिसंबर के दिन या फिर एक वीक के दिन मिनी अपडेट एक आएगा, वहाँ पे कैरेक्टर की abilitychange होने वाली है। और ये यहाँ पे यह ऑफिशियली आ भी चुका है, ओके, Free fire के ब्राज़ील सर्वर में। तो बस यार आज की इस वाली वीडियो में यहाँ तक ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। अगर देखो यार वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करके चैनल को यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए यार आप सभी लोगों को बाय बाय।